Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ दही भल्ले की रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने दो cup urad की दाल का यूज़ किया है और एक cup moong की दाल का। यहाँ दाल हमारी है बिना छिलके वाली और इसे हम अच्छे से दो तीन बार पानी से धो लेंगे, अच्छे पानी से, जिससे कि इसके केमिकल्स वगैरह जो भी इसके अंदर होते हैं वो निकल जाते हैं। और फिर मैंने यहाँ पे दाल को ओवरनाइट भिगो कर रख दिया था। आप चाहें तो यहाँ पे छः सात घंटे ही दाल को भिगो सकते हैं अगर आप गुनगुने पानी का यूज़ करते हैं। और देखिए यहाँ पर अब हम इसको अच्छे से पीस लेंगे और मैंने यहाँ पे दाल को पीस लिया है और इसके अंदर ऐड कर देंगे हम नमक। हमें ध्यान रखना है कि दाल को हमें एक ही डायरेक्शन में यहाँ पर अच्छे से फेंटना है। और एक चीज़ हमें इसके अंदर ध्यान रखनी है कि हमें ना दाल को ज़्यादा ना तो गीला रखना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखना है। अगर हमारी दाल ज़्यादा गाढ़ी होगी तो बड़े ज़्यादा कड़े बनेंगे और अगर हमारी दाल ज़्यादा गीली होगी तो बड़े हमारे ज़्यादा तेल पिएंगे। और हमें इसे कम से कम 10-15 मिनट तक फेंटना है। इसी तरीके से हमें इसे फेंटना है जिससे कि इसके अंदर एयर बनेगी, जिसकी वजह से हमारे बड़े जो हैं एकदम फ्लफी बनेंगे और स्पंजी टाइप्स में बनेंगे। इसे फेंटने में थोड़ा हमें टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन अगर हम इस तरीके से दाल को फेंटते हैं तो बड़े हमारे काफ़ी हद तक बहुत ही अच्छे बनते हैं। अब यहाँ पर हमारी दाल ऑलमोस्ट वैसे तो फेंट कर हो चुकी है रेडी। हमें इसकी कंसिस्टेंसी इसी तरीके से रखनी है, ना तो ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ही ज़्यादा गीला रखना है। और देखिए हमारी दाल यहाँ पर फेंट कर हो चुकी है रेडी। तो अब हम बड़े बनाने की आगे की प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर एक बाउल के अंदर मैंने पानी ले लिया था और उसे हमें हाथों पर इस तरीके से लगा लेना है और फिर हमें बाउल से बड़े को उठाना है। और आप चाहें तो इसके अंदर काजू का यूज कर सकते हैं या फिर किशमिश का। तो मैंने यहाँ पर किशमिश इसके अंदर यूज़ की है और इसी तरीके से हमें बड़े को ले लेना है और अब हम इसे फ्राई करेंगे। अच्छा, यहाँ पे हमें एक बात का ध्यान ये रखना है कि हमारा तेल ना तो ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ठंडा, और हमें फ्लेम को धीमी आंच पर ही रखना है। ज़्यादा ना तो हमें इसे तेज़ रखना है और ना ही ज़्यादा कम रखना है। और इसी तरीके से हमें सारे बड़े इसके अंदर डाल देने हैं।
अगर हमारी गैस का फ्लेम ज़्यादा रहता है तो बड़े हमारे ऊपर से तो सिक जाते हैं, लेकिन अंदर से कच्चे रहते हैं। और अगर ज़्यादा धीमा रहता है तो उससे बड़े हमारे ज़्यादा कड़े हो जाते हैं। और यहाँ पर हमें बड़ों को अच्छे से हल्का ब्राउन होने तक इन्हें भून, फ्राई कर लेना है इसी तरीके से। और देखिए हमारे एक तरफ से ये बड़े हमारे सिक्कर हो चुके हैं रेडी। और देखिए यहाँ पर हमारे बड़े ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो गए हैं। इसी तरीके से हमें सारे बड़ों को सेक लेना है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे कमेंट में बताएँ आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और अब हम एक बड़ा लेंगे और इसे बीच में से तोड़ के देखेंगे। और देखिए यहाँ पर हमारे बड़े एकदम स्पंजी टाइप बने हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं। तो अब हम आगे के प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल के अंदर दही ले ली है और इसे हल थोड़ा सा पानी मिलाकर मैंने फेंट लिया था। और यहाँ पर ले लेंगे हम गुनगुना पानी। हमें बड़ों को दस मिनट तक अच्छे से ठंडा करके रख लेना है। हमें गरम बड़े बड़ों को पानी के अंदर नहीं डालना है। और दही के अंदर यहाँ पर मैंने दो चम्मच चीनी का यूज़ किया था। हमें पानी के अंदर ठंडे करके ही बड़ों को डालना है। अगर आप गरम-गरम पानी के अंदर गरम-गरम बड़ों को डाल देते हैं तो आपके बड़े कड़े हो जाते हैं और अच्छे नहीं रहते। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा भुना हुआ जीरे को अच्छे से पीस लिया था। और अब हम इसके अंदर से बड़े के पानी को निकाल देंगे और यहाँ हम इसे सर्व करेंगे। हमें इसी तरीके से बड़े के पानी को अलग कर देना है। और अब हम इसके ऊपर डाल देंगे यहाँ पर दही। और ध्यान रखना है कि दही के अंदर हमें बाद में ही चीनी को डालना है। हमें मिक्सी के अंदर चीनी को नहीं पीसना है दही के साथ, नहीं तो हमारी धनी दही में पानी पानी हो जाएगा। और अब हम इसके ऊपर ऐड कर देंगे हरी चटनी और यहाँ पर ऐड कर देंगे हम मीठी इमली वाली चटनी को। मैंने इमली वाली चटनी की रेसिपी पहले ही शेयर कर दी थी। और अब हम इसके ऊपर ऐड कर देंगे यहाँ पर भुना हुआ जीरा और थोड़ा सा ऐड कर देंगे यहाँ पर नमक।
और अब हम इसे थोड़ा सा धनिया पत्ती के साथ सजा देंगे। और देखिए यहाँ पर हमारे दही भल्ले एकदम स्पंजी दही भल्ले बनकर हो चुके हैं रेडी और खाने में भी बहुत टेस्टी बने हैं। और मैं आपको यहाँ पर एक भल्ला तोड़ कर दिखाती हूँ। देखिए हमारे भल्ले कितने स्पंजी और बहुत ही सॉफ्ट बनकर रेडी हो गए हैं।